हेलो फ्रेंड्स, जय Hind and happy Independence Day. आज फिफ्टींथ अगस्त है, जो कि हमारा इंडिपेंडेंस डे है। लेकिन आज ही के दिन बहुत साल पहले फ्रांस में 1769 में एक ऐसी हस्ती का जन्म हुआ जिसने कि पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। हम बात कर रहे हैं फ्रांस के सम्राट नेपोलियन बोनापार्ट की। आज के इस एपिसोड में हम नेपोलियन बोनापार्ट की रहस्यमयी मृत्यु के बारे में समझने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते and welcome back to myth history and recipe. जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, आज हम फ्रांस के महान एम्परर नेपोलियन बोनापार्ट की रहस्यमयी मौत के बारे में जानने वाले हैं। तो शुरू करने से पहले हम नेपोलियन के बारे में थोड़ी सी जानकारी और ले लेते हैं। तो नेपोलियन फ्रांस का सम्राट था और फ्रेंच रेवोल्यूशन में जब भी फ्रांस के लोगों ने वहाँ की राजाशाही को नकार दिया, उसके बाद वो फ्रांस का सम्राट बना। नेपोलियन बहुत ही बहादुर था और यूरोप के काफ़ी सारे देश उसने जीत लिए और वहाँ पे अपना आधिपत्य जमा दिया। लेकिन ब्रिटेन एक ऐसा देश था जिसको नेपोलियन हरा नहीं पाया और ब्रिटेन हमेशा उसके साथ लड़ता रहा। और अंत में ये हुआ कि ब्रिटेन के एडमिरल नेल्सन ने नेपोलियन को हरा दिया। हरा देने के बाद नेपोलियन को देश निकाल कर दिया गया और साउथ अटलांटिक में एक अफ्रीका के पास आइलैंड है सेंट हेलेना, वहाँ पे उसको रखा गया और यहाँ पे कहा जाता है कि उसकी रहस्यमयी मौत हुई। तो चलिए आज हम अभी शुरू करते हैं कि उसकी रहस्यमयी मौत के बीच पीछे कौन था और कैसे उसकी मौत हुई। नेपोलियन की मृत्यु सन 1821 में हुई और उसकी मृत्यु के ठीक तीन हफ्ते पहले मई फिफ्थ 1821 को उसने अपना विल लिखा। उस विल के अंत में उसने सेंट हेलेना जहाँ के उसको रखा गया था, वहाँ के गवर्नर हडसन लोवे के ऊपर उसको मार डालने की साजिश रचने का आरोप लगाया। नेपोलियन की मृत्यु के बाद सात ब्रिटिश डॉक्टर्स जमा हुए और उनके पर्सनल फिजिशियन ने उनके ऊपर ऑटोप्सी की। अब इन डॉक्टरों को नेपोलियन के विल के बारे में तो कुछ पता नहीं था, लेकिन मृत्यु के कारण के ऊपर किसी भी डॉक्टर के बीच सहमति नहीं हुई और चार अलग-अलग रिपोर्ट्स पेश किए गए। लेकिन लोगों में एक ये जनरली एक्सेप्टेड हुआ कि उनकी मृत्यु स्टमक कैंसर से हुई थी।
नेपोलियन की मृत्यु के बाद उसकी जीवनी पे बहुत सारी किताबें लिखी गई और ऐसी ही एक किताब उसके सेवक लुई मार्चेंट ने भी लिखी, खास अपनी बेटी के लिए। और ये किताब एक स्वीडिश डेंटिस्ट और टेक्सिको टॉक्सिकोलॉजिस्ट जिसका नाम था स्वेन फोर्शुफर्ड, उसने बहुत ध्यान से पढ़ी। इस किताब को पढ़ने के बाद डॉक्टर फोर्शुफुड को लगा कि नेपोलियन की पॉइजन दी के हत्या की गई थी और अपनी जांच पड़ताल के लिए वो यूरोप, नॉर्थ अमेरिका और सेंट हेलेना भी गया। और मृत्यु के ठीक एक सौ सत्तावन साल बाद 1978 में उसने नेपोलियन के खुद के एक फ्रेंच कंपेनियन अपने एक साथी के ऊपर उसकी हत्या करने का आरोप लगाया। अब थोड़ा सा हम पीछे मुड़ के देखें तो 1812 में नेपोलियन ने रशिया पे अटैक किया, लेकिन उसमें उसके बहुत सारे सैनिक मारे गए और वहीं से नेपोलियन के बुरे दिन शुरू हो गए। और अंत में 1815 के 18 जून को बैटल ऑफ वाटरलू में नेपोलियन को नेल्सन के हाथों ब्रिटिश आर्मी के सामने अपनी हार का सामना करना पड़ा। नेपोलियन ने नेल्सन के सामने अपना समर्पण कर दिया और उसने ब्रिटेन में आश्रय लेना चाहा, लेकिन आश्रय के बदले उसको सेंट हेलेना भेज दिया गया, जिसको कि नेपोलियन ने अपना खुद का मृत्युदंड बताया। सेंट हेलेना को सबसे पहले पुर्तगालियों ने ढूंढा था और उन्होंने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को वो दिया था। नेपोलियन के साथ आने वाले ब्रिटिश डॉक्टरों में से एक ने इस सेंट हेलेना को के आइलैंड को दुनिया की सबसे बदसूरत जगह बताई थी। नेपोलियन को अपने साथ इस आइलैंड पे अपने दोस्तों और, और सेवकों को छोटा सा ग्रुप लाने की छूट दी गई थी और इसी ग्रुप में एक था count Charles Tristan de Montholon, जो कि बहुत उत्साह के साथ नेपोलियन के साथ आया था और अपनी बीवी को भी साथ में लेके आया था। सेंट हेलेना बहुत ही बोरिंग जगह थी और नेपोलियन यहाँ पे अपने दोस्तों के साथ ताश खेल के समय पसार करता था और कभी-कभी अपनी आत्मकथा भी लिखवाता था। अप्रैल 1816 में सर हडसन लोवे नाम का एक गवर्नर सेंट हेलेना आया, जो कि नेपोलियन का जेलर भी था। और आते ही उसने नेपोलियन के घूमने फिरने पे काफ़ी पाबंदियाँ लगा दी, जो कि नेपोलियन को पसंद नहीं आई। और नेपोलियन को ये भी लग रहा था कि ये उसको मार डालने की साजिश कर रहा था, तो उसने उसके ऊपर ये आरोप भी लगा दिया। 15 अगस्त 1819 को नेपोलियन 50 साल के हो गए और उसके ठीक एक साल बाद 19 जुलाई 1820 को उनके पर्सनल डॉक्टर ने अपने डायरी में लिखा कि नेपोलियन को बुखार आता था और वो ज़्यादा कफिंग और वॉमिटिंग भी करते थे।
इस चीज़ के ठीक दस महीने बाद नेपोलियन की मृत्यु हो गई और उसके सेवक मार्चेंट ने मृत्यु से पहले नेपोलियन को क्या क्या हुआ उसका पूरा विवरण अपनी किताब में लिखा और ये विवरण डॉक्टर स्वैन फोर्शुफुड ने बहुत ध्यान से पढ़ा। पूरी चीज़ समझने के बाद डॉक्टर ये आश्चर्यजनक तारण पे पहुँचे कि नेपोलियन को आर्सेनिक से पॉइजन किया गया था। उनको 1820 में टार्टर एमेटिक दिया गया था, जिससे कि उनका स्टमक वीक हो गया। इसी के साथ उनको ओरगेट, जो कि एक कड़वे बादाम से फ्लेवर्ड ड्रिंक था, उसको कैलोमल के डोजेज के साथ दिया गया था। और ये सब आर्सेनिक पॉइजन के पहले पड़ाव थे, जिससे कि आर्सेनिक का कोई नामो निशान नहीं बचता था। नेपोलियन ने अपने विल में उनकी मृत्यु के बाद उनके बाल को अपने दोस्तों को सुवेनियर के रूप में बांट देने की इच्छा व्यक्त की थी और यही बाल मार्चेंट को भी मिले, जो कि डॉक्टर ने लिए और 1960 में टेस्टिंग के बाद उन्होंने ये बताया कि इन बालों में आर्सेनिक की बहुत ज़्यादा मात्रा थी। डॉक्टर फोर्शुफुद को दूसरे चौदह साल लग गए ये साबित करने के लिए कि कातिल और कोई नहीं, काउंट मॉन्थलोन था, जो कि नेपोलियन के साथ फ्रांस से सेंट हेलेना आया था और उसको फ्रांस के राज परिवार बोर्बोन डायनेस्टी के लोगों ने भेजा था। नेपोलियन के लिए खास साउथ अफ्रीका से वाइन यानी कि दारू मंगाया जाता था और सिर्फ वही उसको पीते थे। काउंट मॉन्थलोन एक वाइन स्टीवर्ड था और नेपोलियन के लिए जो भी वाइन आता था वो लॉक में रखता था और उसकी चाबी उसके पास रहती थी। और एक दो बार कभी ये दारू दूसरे किसी को गलती से चला गया तो वो व्यक्ति बीमार भी हो गया और उससे ये साबित हुआ कि इसी व्यक्ति ने नेपोलियन को आर्सेनिक की पॉइजनिंग की होगी। 1840 में नेपोलियन के कॉफिन को वापस फ्रांस में दफनाने के लिए लाया गया, तभी पाया गया कि नेपोलियन का बॉडी काफ़ी अच्छा प्रिजर्व्ड था और ये चीज़ सिर्फ आर्सेनिक से ही हो सकती थी। काउंट मॉन्थलोन को ये शायद पता ही नहीं था कि आर्सेनिक से बॉडी प्रिजर्व हो जाती थी। सो फ्रेंड्स, ये था फ्रांस के महान एम्परर नेपोलियन बोनापार्ट के रहस्यमयी मौत का खुलासा। नेपोलियन बहुत ही बहादुर था और वो अलेक्जेंडर की तरह पूरी दुनिया जीतना चाहता था। पूरी दुनिया तो जीत नहीं पाए, लेकिन हज़ारों लाखों सैनिकों की मौत हो गई और उसको खुद को भी देश निकाल होना पड़ा। तो मुझे तो यही लगता है कि दुनिया जीतने के बदले दिलों को जीतने की बात करते तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और दुनिया में काफ़ी सारी शांति भी बनी रहेगी। फ्रेंड्स, हमारा आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट भी ज़रूर कीजिए। Thank you.